नमस्कार, Parishkar World में सबका स्वागत है। मैं मनीष शर्मा आपको रीजनिंग से संबंधित जो Lecture है अपना कैलेंडर से रिलेटेड वो डिस्कस करेंगे अपन। उससे जितने भी रिलेटेड क्वेश्चन होंगे उसमें अपन बहुत सारे Topic डिस्कस करेंगे। उसमें अपना मेन Topic रहेगा आज की क्लास का कि अपन एग्जैक्ट डे कैसे फाइंड आउट करते हैं। एग्जैक्ट डे का मतलब है कोई सी भी तारीख, कोई सी भी महीना और कोई सा भी साल दे रखा हो आपको, उसका दिन निकालना है अपन को। वो दिन किस तरीके से फाइंड आउट करते हैं वो क्लियर कट अपन पता करेंगे। उसका सिंपल सा शॉर्टकट होगा जिसमें अपन एक मंथ कोड का यूज़ करेंगे, एक सेंचुरी कोड का यूज़ करेंगे और एक डे कोड का यूज़ करेंगे। यदि ये तीन चीज़ें पता हैं तो आप किसी भी सेंचुरी का या किसी भी साल का, किसी भी महीने का कोई सा भी दिन निकाल सकते हैं। तो उसमें आपको एक परसेंट टेंशन नहीं लेनी। उसके अलावा अपना सेकंड Topic ये रहेगा कि कैलेंडर रिपीटेशन, कि कैलेंडर रिपीटेशन का मतलब होता है कि आज का 2019 का कैलेंडर है वो 2030 में ही क्यों सेम आता है, उस कैलेंडर को 2030 तक क्यों सेम रखा जाता है कि एग्जैक्ट सेम कैलेंडर होता है। ठीक है, उससे रिलेटेड बात करेंगे अपन, देखेंगे। सबसे पहले एग्जैक्ट डे का मतलब है दिन ज्ञात करना, और दिन ज्ञात करने के अंदर कोई सी भी तारीख दे रखी हो, जस्ट लाइक आपको दे रखा हो 1 अप्रैल 1935, आपको कोई बोल दे कि आरबीआई का गठन हुआ था 1 अप्रैल 1935 को और इसका आपको एग्जैक्ट डे फाइंड आउट करना है, तो आप फाइंड आउट कर सकते हैं किस तरीके से। एक सिंपल सा फॉर्मूला है जिसमें पांच चीजें ऐड करते हैं अपन और सात से डिवाइड करते हैं, और निकालना क्या होता है अपन को शेषफल, रिमाइंडर निकालना होता है। उसमें सबसे पहली चीज बड़ी आसान सी चीज है जो आपको क्या लिखनी है, तारीख। इस फॉर्मूले में सबसे पहला है डेट, और डेट कितनी दे रखी है वन, तो वन लिख देंगे अपन। उसके बाद मैं आपको बता दूंगा कि महीनों के कोड क्या होते हैं। ये महीनों के कोड आपके और एक और Topic में काम में आते हैं कैलेंडर में, जिससे कि क्वेश्चन आसान हो जाता है। महीना कौन सा है, अप्रैल, उसका कोड मैं आपको बताऊंगा जिसके बेसिस पे अपन महीने का कोड पुट कर देंगे। इसके बाद क्या दे रखा है, शताब्दी कोड। शताब्दी कोड आपको पता है कि 1900 का शताब्दी कोड रखना है तो अपन सीधे सीधे रख देंगे। ये तीन शॉर्टकट होंगी जिसके बेसिस पे अपन एग्जैक्ट डे बता सकते हैं किसी भी साल का, किसी भी महीने का, किसी भी दिन का, ठीक है ना। उसके बाद में टोटल ईयर, आपको कोई बोले टोटल ईयर कितना है तो आपके जो लास्ट के टू डिजिट है उसको पुट करना है। चाहे आपके डबल जीरो हो तो डबल जीरो रख देना, 99 हो तो 99 रख देना, यहाँ 35 है तो यहाँ 35 टोटल ईयर है अपने पास में, ठीक है। उसके बाद बोलता है कि टोटल लीप ईयर क्या होता है, तो टोटल लीप ईयर का मतलब है इस 35 साल के अंदर कितने लीप ईयर आए। तो आपको पता है हर चार साल से लीप ईयर है। अपन वहां बैठ के ऐसे तो जोड़ नहीं सकते 1904, 1908, 1912, 1916, 1920। अपन को पता है कि टोटल लीप ईयर निकालने के लिए अपन क्या करेंगे, आखिरी के दो अंकों में, लास्ट के टू डिजिट में किससे डिवाइड करेंगे, चार से। कितनी बार जाएगा भाग पूरा पूरा, आठ बार।
फोर एट जा थर्टी टू, चार अट्ठे बत्तीस चला गया, तो अपने पास पता लग जाएगा कि सर टोटल आठ लीप ईयर होंगे जो अपन यहाँ पर रख देंगे। पॉइंटों की वैल्यू एक परसेंट यूज़ नहीं करनी जो अपन मैथ्स में यूज़ करते हैं, यहाँ अपन रीजनिंग के अंदर विदाउट पॉइंट सारा काम कर रहे होते हैं और डिवाइड किससे करेंगे, सात से, और निकालना क्या होगा अपना रिमाइंडर। इसके बेसिस पे अपन, मैं आपको बताना हूँ इसके जस्ट नेक्स्ट के अंदर कि महीने का कोड क्या होता है, शताब्दी कोड क्या होता है, और शताब्दी कोड और महीने कोड के बाद में इस शेषफल के आधार पर अपना दिन डिसाइड होगा कि कौन सा दिन होगा। ठीक है, ये शेषफल जो अपना आएगा, यदि शेषफल की वैल्यू एक आती है तो उसके जो शॉर्टकट है उसके बेसिस पे अपन इसका डे क्या फिक्स करते हैं, संडे। ऐसे ही यदि दो आता है तो मंडे, तीन आता है तो ट्यूसडे, चार का मतलब बुधवार, पाँच का मतलब गुरुवार। जो आप टेबल आराम से नोट डाउन कर लेना। उसके बाद में आप किसी भी किसी भी शताब्दी या किसी भी साल का कोई सा भी डे अपन फाइंड आउट कर सकते हैं। देखें इसके अंदर सबसे पहले आपको क्या नोट करना है, ये तो है डे कोड, इसको कहते हैं अपन डे कोड। डे कोड का मतलब है कि जो आपका शेषफल आएगा उस फॉर्मूले के थ्रू, उसमें यदि शेषफल एक आता है तो अपना दिन क्या होने वाला है, संडे। ठीक है, ऐसे यदि दो शेषफल आएगा तो उसका मतलब क्या होगा, मंडे, जिसको आप आराम से कॉपी पेस्ट कर लोगे। लिखते टाइम आपको एक परसेंट माइंड नहीं लगाना क्योंकि ये शॉर्टकट है। तीन का मतलब ट्यूसडे, चार का मतलब वेनसडे, पाँच का मतलब गुरुवार, छः का मतलब शुक्रवार शुक्रवार और उसके बाद में जो जीरो आने वाला है वो क्या होता है अपना शनिवार। एक तो ये चीज़ आप कॉपी कर लोगे। उसके बाद में शताब्दी कोड क्या होता है, शताब्दी कोड की बात करें कि शताब्दी कोड क्या है, तो देखो शताब्दी का मतलब है, एक बहुत ही सिंपल सा तरीका है शताब्दी कोड याद रखने का। इवन नंबर चल रहे हैं, देखो ये छः चार दो और जीरो। यदि इसके ऊपर जाऊंगा तो भी छः चार दो जीरो और इसके नीचे आऊंगा तो भी छः चार दो जीरो। आप यहाँ से याद रखना स्टार्ट करना कि सोलह सौ का कोड क्या होता है छः, सत्रह सौ का कोड क्या होता है चार, अठारह सौ का क्या होता है दो, फिर उन्नीस सौ का क्या होता है जीरो, फिर उसके बाद आऊँगा तो फिर भी छः चार दो और जीरो। यदि कोई आपसे इक्कीस सौ का कोड पूछता है तो आप बोलोगे चार, आपसे कोई बाईस सौ का कोड पूछता है तो दो, आपसे कोई तेईस सौ का कोड पूछता है तो जीरो, और आपसे कोई चौबीस सौ का कोड पूछता है तो आप क्या बोलोगे छः। ये सिंपल चीज़ ध्यान रखना। बारह सौ के ऊपर जाते हो आप तो बारह सौ के ऊपर कोई आपसे पूछ लेता है कि ग्यारह सौ का कोड बताओ तो आप क्या बताओगे जीरो, उसके ऊपर क्या आएगा दो, फिर चार, फिर क्या आने वाला है छः। तो अच्छे से ध्यान रखें, इस चीज़ की नीड आएगी जब अपन फॉर्मूले में यूज़ करेंगे इसका। आप अच्छे से ध्यान रखना, जो भी कंपटीशन में क्वेश्चन आते हैं जनरली वो उन्नीस सौ और दो हज़ार के आ रहे होते हैं। आपको ये क्लियर कट पता होना चाहिए कि उन्नीस सौ का कोड क्या होता है जीरो और दो हज़ार का कोड क्या होता है छः। उसके अलावा जो अपने शेषफल आएंगे उसके हिसाब से अपने दिन डिसाइड हो जाएंगे। सात ही दिन होते हैं, सबको पता है वो सात दिन आपके हिसाब से एक चीज़ ध्यान रखना बस केवल कि एक का मतलब क्या होता है अपने संडे। ठीक है, इसके बाद में एक मंथ कोड होगा जिसका भी नीड होगा, वो मंथ कोड आसान है बहुत ही। देखें ये है मंथ कोड, आपको बताएं कि जनवरी से लेके और दिसंबर तक के महीने होते हैं बारह। ठीक है, बहुत ही आसान सी चीज़ है। आपको पता है कि किस तरीके से याद रखोगे वो चीज़ ध्यान रखना। बारह का स्क्वायर देखो क्या होता है एक सौ चौवालीस, ये कोड याद रखने जरूरी है आपको। उसके बाद में बारह के स्क्वायर में यदि दो जोड़ते हो तो कितना आता है एक सौ तो आप ऐसे याद रख सकते हो कि सर ये तो है बारह का स्क्वायर, उसके बाद में देखो जीरो पच्चीस एक साथ याद रख सकते हो, ये किसका स्क्वायर है, पाँच का स्क्वायर। इसके बाद में देखो जीरो छत्तीस, ये किसका स्क्वायर है, छः का स्क्वायर। ये कुछ शॉर्टकट्स होते हैं जो आपको दिमाग में फिक्स रखने हैं जिससे कि आपका क्वेश्चन बहुत तेज हो जाए, ये चीज़ ध्यान रखनी है। और ये किसका स्क्वायर प्लस टू है, ये है बारह का स्क्वायर और प्लस टू, ये चीज़ ध्यान रखेंगे। लीप ईयर, ये तो है एक साधारण वर्ष का कोड, किसका कोड है, ये है साधारण वर्ष का कोड। और ये जो कोड है वो किसका कोड है, ये है लीप ईयर का कोड। ये चीज़ ध्यान रखेंगे। साधारण वर्ष आपको पता ही है, जैसे 2019 चल रहा है, इस 2019 में जनवरी का कोड क्या होने वाला है, एक। ऐसे ही लीप ईयर जो है, जैसे अगला साल आएगा 2020, उसमें जनवरी का कोड क्या होने वाला है, जीरो। ऐसे आपसे कोई पूछ ले साधारण वर्ष में फरवरी का कोड क्या होता है, चार, और आपके लीप ईयर में फरवरी का कोड क्या होता है, तीन, और बाकी सारे सेम है। देखो चार, जीरो पच्चीस, फिर जीरो छत्तीस और फिर एक सौ छियालीस। तो बड़ा आसान सा है, आपको क्या रखना है, एक सौ चौवालीस, जीरो पच्चीस, जीरो छत्तीस और एक सौ छियालीस। ये तो है साधारण वर्ष का कोड। एक ही चीज़ ध्यान रखनी है लीप वर्ष में कि जनवरी का कोड क्या होता है सर, जीरो, और फरवरी का कोड क्या होता है, तीन। ये एक जगह और काम में आता है कि जिस जिस महीने के मंथ कोड सेम है वो महीना हूबहू सेम होता है। कैसे, देखिए यदि अप्रैल का कोड यदि जीरो है ना और जुलाई का कोड जीरो है, तो मतलब किसी भी साल के अंदर अप्रैल का जो महीना होगा, आपसे कोई पूछ ले किस महीने के बराबर होगा, तो आपका जवाब क्या होगा, जुलाई के बराबर होगा। मतलब एक अप्रैल 2019 को यदि संडे है ना, तो एक जुलाई 2019 को भी संडे ही होगा। क्यों? क्योंकि जो उसके बीच के दिन होंगे ना, एक अप्रैल से एक, एक जुलाई के बीच में, वो एक ऐसा टोटल आएगा जो सात से पूर्ण विभाजित होगा। लेकिन अपन एग्जाम में तो करके दिखा नहीं सकते अपन, ठीक है। तो ये ध्यान रखें, अप्रैल का जो, जो कोड है वो किसके बराबर है, जुलाई के, एग्जैक्ट सेम होगा, ठीक है। इसके बाद की बात करूं मैं, देखो मार्च का जो कोड है यहाँ पर चाहे साधारण वर्ष हो चाहे लीप वर्ष हो, वो किसके बराबर होने वाला है, नवंबर के बराबर होगा, यह एग्जैक्ट सेम होगा, ठीक है। इसके पहले यदि बात करूं मैं कि और उसको देखो, सितंबर का कोड क्या है, छः, और उसके अलावा दिसंबर का कोड क्या है, छः। तो आपको पहले ही मैं क्लियर कर दूं कि तीन महीने तो आपको हर हालत में याद रखना है, चाहे साधारण वर्ष हो चाहे लीप वर्ष हो। आपको ये पता होना चाहिए कि अप्रैल का जो महीना है वो किसके बराबर होता है, वो बराबर होता है जुलाई के। ऐसे ही आपसे मैं पूछ लूँ कि सितंबर का महीना किसके बराबर होता है, तो आप बोलोगे दिसंबर के। क्यों? क्योंकि सर उन दोनों के कोड सेम होते हैं और कोड क्या होता है, छः। देखो सितंबर का कोड क्या है, छः, और दिसंबर का कोड क्या है, छः। ऐसे ही मैं आपसे पूछता हूँ कि मार्च का महीना किसके बराबर होता है, तो मार्च का महीना आपको पता होना चाहिए कि सर नवंबर के बराबर होता है। क्यों? क्योंकि सर मार्च का कोड देखो क्या है, फोर, और नवंबर का कोड क्या है सर, फोर। ये नॉर्मल चीज़ है जो आपको पता होना चाहिए। इससे रिलेटेड अपन क्वेश्चन करते हैं जो अपन मंथ कोड, सेंचुरी कोड और जो भी अपन ने डिस्कस किया है इसके अंदर, एक तो मंथ कोड डिस्कस किया है मैंने, एक सेंचुरी कोड डिस्कस किया है, एक डे कोड डिस्कस किया है। इससे रिलेटेड कोई सा भी क्वेश्चन होगा जो अपन डिस्कस करेंगे इसके बाद में। देखिए एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको ले रहा हूँ, सिंपल सा एक एग्जाम्पल ले रहा हूँ कि अपन ने मान लिया फर्स्ट ऑफ अप्रैल और 1935। आपको कोई डे पूछता है जिस दिन आरबीआई का गठन हुआ, तो आपने बोला कि सर आपने क्या बताया था, डेट क्या है, एक सिंपल सी लिख ली। उसके बाद में अप्रैल का कोड कितना बताया मैंने आपको, अप्रैल का कोड मैंने आपको क्या बताया, जीरो। मंथ कोड कैसे याद रखोगे, मैंने आपको बताया कि सिंपल सा याद रखोगे एक सौ चौवालीस, जीरो पच्चीस, जीरो छत्तीस और क्या लिखोगे एक सौ छियालीस। फिर इधर लीप ईयर में क्या होता है, zero three four, zero two five, zero three six और क्या होता है वन फोर सिक्स। तो अप्रैल का कोड आपको क्या दिख रहा है, देखो यहाँ पर अप्रैल का कोड आपको दिख रहा है जीरो, अप्रैल का कोड क्या है जीरो, जनवरी का कोड क्या है एक, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर। तो आपने अप्रैल का कोड लिख लिया जीरो। इसके बाद में आपको उन्नीस सौ दिख रहा है, मैंने आपको शताब्दी कोड बताया। शताब्दी कोड क्या बताया मैंने आपको कि आप कैसे याद रख सकते हो, सोलह सौ का कोड क्या होता है छः, फिर क्या आने वाला है चार, फिर क्या आएगा दो, फिर क्या आएगा जीरो। ठीक है, तो आपको पता है कि उन्नीस सौ का कोड कितना होने वाला है अपना, उन्नीस सौ का कोड होगा जीरो, तो आप उन्नीस सौ का कोड क्या रख सकते हो जीरो। उसके बाद में टोटल ईयर रखने के लिए कहा मैंने आपको, तो टोटल ईयर कितना है अपने पास में थर्टी फाइव, थर्टी फाइव उतार दिया अपन ने। चार चीज़ें ऐड होने के बाद चौथी जो पांचवी चीज़ होती है उसमें स्टूडेंट जनरली गलती करता है, वो चीज़ आपको गलती नहीं करनी है। यहाँ पर आएगा टोटल लीप ईयर, क्या आने वाला है टोटल लीप ईयर। इस पैंतीस सालों में टोटल लीप ईयर कितने होने वाले हैं आठ। कैसे पता लगा, अपन ने चार का भाग दे लिया क्योंकि हर चार साल बाद में लीप ईयर आता है, चार अट्ठे बत्तीस होता है, तो आठ तो आएंगे ही आएंगे, पॉइंटों का यूज़ नहीं करना। अब किससे डिवाइड करना है अपन को, सात से। अब सात से जैसे ही डिवाइड करेंगे, अब जो भी शेषफल आएगा उसके आधार पर अपना दिन, दिन डिसाइड हो जाएगा। अपन को निकालना क्या है, शेषफल। इस शेषफल के आधार पर दिन हो जाएगा कि यदि शेषफल एक आता है तो अपना कौन सा आ जाएगा संडे, दो आएगा तो मंडे। अब देखते हैं, एक बंदा तो होता है कि सर इसको जोड़ के रिमाइंडर निकालो, और अपने को पता है कि अपन रिमाइंडर थ्योरम जानते हैं। शेषफल प्रमेय क्या कहता है कि सर अलग ही भाग दे लो इसका, सात पंजे पैंतीस, शेषफल कितना होने वाला है जीरो। ऐसे आठ में यदि सात का भाग दोगे तो शेषफल कितना होने वाला है एक। अब एक शेषफल यहाँ पर था और एक शेषफल यहाँ पर है, तो एक और एक कितना हो गया दो। तो अपने को पता लग गया शेषफल दो आ रहा है, और दो का मतलब मैंने आपको क्या बताया मंडे। तो जिस दिन आरबीआई का गठन हुआ उस दिन कौन सा वार था, मंडे। ऐसे ही एक दो एग्जाम्पल और देखते हैं जिससे कि आपको और अच्छे समझ में आए। देखिए एक एग्जाम्पल और लेते हैं, जैसे कि अपन ने देखा कि सर फिफ्टींथ अगस्त, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को कौन सा वार था। आपसे सीधा क्वेश्चन पूछ ले कि सर पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को कौन सा वार था, तो आपको बिना हेजिटेशन के, वहां तो बिना पेन के कर सकते हो, लेकिन यहाँ पर अभी समझाने के पॉइंट ऑफ व्यू से बता रहा हूँ। सबसे पहले डेट कितनी है आपके पास में, पंद्रह अगस्त का कोड कितना होता है, आप चार्ट में देखोगे तो आपको पता लगेगा अगस्त का कोड क्या होता है तीन, ये याद हो जाएगा आपको भी। उन्नीस सौ का कोड क्या होता है तो आपको पता होगा सर उन्नीस सौ का कोड क्या होता है जीरो। इसके बाद में टोटल ईयरों की संख्या कितनी दे रखी है, तो सर ये लास्ट के टू डिजिट सीधा कॉपी पेस्ट करना है, है ना। टोटल कितना है फोर्टी सेवन। अब टोटल लीप ईयर में टोटल जो ईयर है इसमें टोटल लीप ईयर कितना है, उसके लिए अपन किससे डिवाइड करेंगे, चार से। जैसे ही अपन ने फोर्टी सेवन में चार से डिवाइड किया टोटल लीप ईयर ज्ञात करने के लिए, तो कितनी बार चला गया, ग्यारह बार, ग्यारह चौक चौवालीस होता है। तो अपने टोटल लीप ईयरों की संख्या कितनी हो गई ग्यारह, और डिवाइड किससे कर देंगे अपन, सात से।
अब या तो आप एडिशन कर लो, सैंतालीस और तीन पचास, पचास और दस हो गया साठ और एक सत्तर और पाँच पचहत्तर और एक कितना हो गया छिहत्तर, तो टोटल सम कितना हो गया सेवेंटी सिक्स। एडिशन करोगे और बहुत तेज करोगे और डिवाइड करोगे किससे, सात से, शेषफल कितना होने वाला है अपने पास में छः। जैसे ही शेषफल छः आएगा आपको पता लग जाएगा कि सर अपना डे कौन सा होने वाला है, फ्राइडे। ठीक है, तो आपको पता लग जाएगा कि जब भारत आज़ाद हुआ था तब उस दिन कौन सा था, फ्राइडे था। ठीक है, वो कैसे पता लगा, सबसे पहले डेट लिखी मैंने फॉर्मूले में, डेट के बाद में ये है मंथ कोड, मंथ कोड के बाद में क्या लिखा अपन ने, सेंचुरी कोड। सेंचुरी कोड में बता चुका आपको 1600 का 6, 1700 का 4, 1800 का 2 और 1900 का 0, यही चलेगा 6 4 2 0। ठीक है, उसके बाद में टोटल ईयर है ये सैंतालीस और ये है टोटल लीप ईयर। किसी में भी डाउट होगा पीछे जाके चेक करना है, ये चार्ट में दे रखा है आपके, और डिवाइड कर रहे हैं अपन सात से और निकाल रहे क्या है ये रिमाइंडर, यह है शेषफल। शेषफल आपको पता होगा जैसे ही अपन 76 में डिवाइड करते हैं किससे, सात से, तो कितनी बार जाता है, सात ढाई का सत्तर। शेषफल कितना आने वाला है, छः। इस छः के बिहाफ पे अपन बोल रहे हैं फ्राइडे, क्योंकि अपना एक का मतलब क्या होता है, एक का मतलब मैंने बताया आपको संडे। ठीक है, इससे रिलेटेड एक आखिरी क्वेश्चन मैं डिस्कस करूंगा आपसे, जिसमें मैं बोल रहा हूं आपको कि मान लिया 26 जनवरी 1950 आपसे किसी ने पूछ लिया, तो आपको आंसर बताना है उसको कि सर मेरे को पता है कि कौन सा डे है। ठीक है, कैसे बताओगे, सबसे पहले आपके दिमाग में चलेगा 26, वहां आपके दिमाग में रिमाइंडर भी चल सकता है प्लस पाँच, यदि आप बिना पेन के करना चाहते हो तो। लेकिन यदि आप पेन का यूज़ कर रहे हो और आप धीरे धीरे करना चाहते हो तो आप लिख सकते हो डेट। उसके बाद में एक साधारण वर्ष है, इसलिए जनवरी का कोड कितना होने वाला है, एक। 1900 का कोड कितना होता है तो आप बोलोगे सर जीरो। उसके बाद टोटल ईयर कितने हैं तो आप बोलोगे सर 50। उस 50 सालों में टोटल लीप ईयर कितने होंगे, कितने से भाग दोगे, चार से। या आप जोड़ भी सकते हो 1904, 8, 12, 16, 20 ऐसे, नहीं तो आप चार का भाग दोगे तो कितनी बार जाएगा, 12 बार। डिवाइड किससे करोगे आप, सात से। जैसे ही डिवाइड करोगे तो आपको पता लगेगा शेषफल निकालना है, तो यहाँ शेषफल कितना आएगा, एक, सात सात उनचास प्लस एक। ऐसे ही सात एक कम सात और शेषफल कितना आने वाला है, पाँच। ऐसे ही सात तीय इक्कीस और शेषफल कितना आएगा अपने पास में, पाँच। या तो आप जोड़ लो और जोड़ के साथ का भाग दो और शेषफल निकाल लो, यदि वो आपको आसान लगता है तो, नहीं तो आप अलग अलग भाग दे सकते हो, सात तीय इक्कीस और प्लस पाँच छब्बीस। अब आप खुद सोचो, पाँच और एक छः और एक कितना हो गया, सात, कट गया, मतलब सात में सात का पूरा भाग जाता है, शेषफल जीरो आएगा। तो अब आपके पास में शेषफल कितना बच रहा है, पाँच। इस पाँच के आधार पर मैंने आपको बताया था कि जिस दिन हमारा संविधान लागू हुआ था, है ना, उस दिन कौन सा वार था, गुरुवार। तो गुरुवार ऐसे फाइंड आउट करते हैं अपन। इसके बेसिस पे बहुत सारे क्वेश्चन भी आएंगे, तब वापस डिस्कस कर लेंगे। अभी आपको इतना सा कंसेप्ट पता होना चाहिए सर, डेट, उसके बाद मंथ कोड, फिर सेंचुरी कोड, सेंचुरी कोड बोले तो शताब्दी कोड, उसके बाद टोटल ईयर बोले तो कुल ईयर, कुल वर्ष, और ये है कुल अधिवर्ष बोले तो टोटल लीप ईयर, और डिवाइड किससे करते हैं, सात से। और ये निकाला क्या है अपन ने, ये है निकाला है रिमाइंडर बोले तो शेषफल।
ये चीज़ ध्यान रखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करने से पहले एक नेक्स्ट टॉपिक डिस्कस कर रहा हूं, जिसमें मैं बताऊंगा कि कैलेंडर की पुनरावर्ती क्यों होती है, कितने साल बाद होती है। सिंपल शॉर्टकट होगा, फिर उसका बेसिक भी मैं डिस्कस कर दूंगा, लेकिन पहले शॉर्टकट सीखना है आपको। अब हम पुनरावर्ती स्टार्ट करते हैं। कोई भी एक कैलेंडर है किस तरीके से रिपीट करता है वो आपको पता लगेगा कि जैसे अपन 2019 पे खड़े हैं, अभी 2019 पे, ये कौन से ईयर में रिपीट करेगा ये आपको क्लियर कट पता लग जाएगा। विद इन ए सेकंड में आपको अटेम्प्ट करना है क्वेश्चन। 2019 पूछे, 2020 पूछे, 2012 पूछे, कोई सा भी वर्ष पूछ रखा हो आपको, आपको ये पता होगा कि सर इसमें क्या ऐड करना है, किसमें क्या ऐड करना है। सीधी सिंपल शॉर्टकट्स होंगी जो अप्लाई करनी है आपको। उससे कंसेप्ट देखिए, उससे रिलेटेड कंसेप्ट बता रखा है मैंने कि आपको देखो कि जो कोई भी लीप ईयर है ना, किसी एक ही शताब्दी में, एक ही शताब्दी जानते हो, जैसे कि 2001 से लेके 2099 तक कोई सी भी शताब्दी आ जाए, जैसे 2012 आ जाए, तो कितने साल बाद रिपीट करेगी? तो आपके 28 साल बाद रिपीट करता है। इसका मैं बेसिक बता दूंगा कि 28 साल बाद ही क्यों रिपीट करता है, लेकिन अभी आपको इतना सा शॉर्टकट ध्यान रखना है कि कोई सा भी लीप ईयर आए, चाहे 2012 है, 2020 जो आने वाला है वो भी कितने साल बाद रिपीट करेगी? 28 साल बाद ही रिपीट करेगा किसी भी केस में। इससे अगला यदि बात करें कि लीप वर्ष से जो अगला वर्ष होता है वो हमेशा और हमेशा कितने साल बाद रिपीट करता है? 6 साल बाद। अगले का मतलब है जैसे 2012 पे खड़े थे और उसके बाद आएगा 2013। 2013 के लिए कोई पूछे कि कब कौन से ईयर के अंदर इस कैलेंडर को वापस यूज़ किया जा सकता है, तो आपका जवाब होगा कि सर 2019 में यूज़ कर सकते हो इस कैलेंडर को। इसके जो 365 दिन होंगे वो एग्जैक्ट बराबर होंगे तीन दो हज़ार उन्नीस के 365 दिनों के। इसकी जो 1 जनवरी निकालेंगे और उसकी 1 जनवरी निकालेंगे वो एग्जैक्ट सेम होने वाली है। जो वार 1 जनवरी को पड़ेगा वही उसकी 1 जनवरी को पड़ेगा, जो उसकी 2 जनवरी को पड़ेगा वही उसकी 2 जनवरी को पड़ेगा। 365 दिन हूबहू बराबर होंगे इंग्लिश कैलेंडर के, ये चीज़ ध्यान रखेंगे। अब इसके बाद के जो दो बचे साल हैं, लीप वर्ष से पहले बचे हुए दो साधारण वर्ष, या इसके बाद के दो, दो साल आएंगे 2014 और 2015, उसके बाद फिर से क्या आ जाएगा एक लीप ईयर। तो लीप ईयर से पहले आने वाले दो साधारण वर्ष या एक लीप वर्ष के बाद आने वाले साधारण वर्ष के बाद के आने वाले दो साधारण वर्ष हमेशा और हमेशा कितने साल बाद रिपीट करते हैं? 11-11 साल बाद में रिपीट करते हैं। अच्छे से ध्यान रखेंगे। 2014 का कोई पूछेगा तो आप क्या जवाब दोगे? 2025। 2015 का कोई जवाब देगा तो क्या आ जाएगा? 2026। ये एग्जैक्ट सेम होगा कैलेंडर, जो आपको मैं बता दूंगा कि जब कंसेप्ट पढ़ेंगे कि 6 ही ऐड क्यों करते हैं, 11 ही ऐड क्यों करते हैं, लेकिन पहला कंसेप्ट इतना सा ध्यान रखना कि लीप ईयर में तो कितना ऐड करते हैं? प्लस 28। लीप ईयर के जस्ट अगले वाले में कितना ऐड करते हैं? 6, और बाकी बचे दोनों में कितना ऐड करते हैं? 11। ये चीज़ अच्छे से अच्छे से समझना है आपको। देखिए इसके ऊपर बेस्ड अपन एक एग्जाम्पल देखते हैं। दे रखा है 2012, 2012 दे या 1912 बोले, आपको पूछा जाए कि ये लीप ईयर कितने साल बाद रिपीट होगा तो आप कितना ऐड करने के लिए बोलोगे उसको कि सर आफ्टर 28 इयर्स बाद में एनी लीप ईयर रिपीट्स। ठीक है, तो नॉर्मली यदि 28 भूल जाओ तो आप इंडिया की टीम का ध्यान रखना। इंडिया की टीम ने जो वर्ल्ड कप यूज़ किया था, जीता था अपन ने क्रिकेट वर्ल्ड कप, वो 1983 में जीता था और उसके 28 साल बाद 2011 में जीता था। तो उन्होंने रट के नहीं गए थे कि 28 साल बाद ही जीतना है, लेकिन अपन को याद रखना है ये कंसेप्ट, क्योंकि अपना शॉर्टकट्स बहुत नीडफुल होती हैं रीजनिंग में, जो किसी भी क्वेश्चन को आसान भी बना देती है और उससे लेंथी खत्म हो जाता है, स्पीड बढ़ रही होती है। तो आप कितना आ जाता है 1940, 28 साल बाद। तो आप देखिए 2012 कितने साल बाद रिपीट हो रहा है, 28 साल बाद, और कब हो रहा है 2040 में। अब मैंने क्या बोला कि लीप वर्ष से जस्ट अगला वाला वर्ष जो कि एक साधारण वर्ष है, कितने साल बाद वापस आएगा, 6 साल बाद। कौन से साल में आएगा, 2019 में। 2013 और 2019 एग्जैक्ट सेम होने वाला है। और बाकी बचे दो साधारण वर्ष, ये देखो 2014 और 2015। हमेशा क्या होता है, एक लीप ईयर आता है, तीन साधारण वर्ष आते हैं, फिर लीप ईयर आएगा, फिर तीन साधारण वर्ष आएंगे। तो ये जो बच रहे 2014 और 2015 हैं, कितने कितने साल बाद रिपीट होंगे, 11-11 साल बाद में। ये ऑप्शन में दिखेगा, ये आंसर कर दोगे इस तरीके से। 2016 पूछे तो आप बोलोगे सर 28 ईयर्स बाद में। ऐसे ही कोई आपसे पूछ ले कि 1919 जलियांवाला कांड हुआ था, कब इसका साल रिपीट होगा, तो आप उसको क्या बोलोगे, 11 साल बाद। क्यों? क्योंकि 1919 के जस्ट बाद कौन आता है, 1920। ये कितने साल बाद वापस आएगा, 28 साल बाद। जैसे ही आपसे कोई भी किसी भी टाइप का क्वेश्चन पूछ ले, जैसे कि आपसे पूछ ले 1918, तो आप उसको क्या कितना ऐड करने के लिए कहोगे, 11। 1917 कोई पूछ ले तो कितना ऐड करोगे, 6। 1916 आपसे कोई पूछ ले तो आप कितना ऐड करोगे, 28। ये चीज़ ध्यान रखेंगे अच्छे से। कैलेंडर रिपीटेशन में इतनी चीज़ ध्यान रखेंगे कि कोई भी लीप वर्ष होता है किसी एक ही शताब्दी में, शताब्दी चेंज नहीं होनी चाहिए, क्योंकि कुछ शॉर्टकट्स होते हैं जो कि अप्लाई होते हैं, कुछ लूप होल्स भी होते हैं, इसके अंदर कमियां भी होती है, वो मैं बेसिक से बता दूंगा आपको। लेकिन अभी इतना सा ध्यान रखेंगे कि any leap year repeats after 28 year in a certain century. It means एक ही शताब्दी में, जैसे कि ये शताब्दी चेंज थोड़ी हुई है, 2001 से 2099 तक में कोई सा भी लीप ईयर आ जाए, आप बेझिझक उसमें 28 भी जोड़ सकते हो, 6 भी, 11 भी और 11 भी ऐड कर सकते हो। कुछ एक्सेप्शनल केसेस अपवाद हर केस में होते हैं, वो मैं आपको बता दूंगा कि 28 कब नहीं जुड़ता, कब 6 नहीं जुड़ता। अभी इतना ध्यान रखें इसका। देखिए पहला क्वेश्चन है सिंपल सा, अपना एग्जैक्ट डे फाइंड आउट करने का है। आपसे कोई बोलता है 25 जुलाई उन्नीस सौ चौवन को कौन सा दिन था, ठीक है, तो आपको देखो समझा रखा है कि 25 जुलाई उन्नीस सौ चौवन को कौन सा दिन था, तो आपको पता है कि सर 25 जुलाई में डेट कितनी है, 25। जुलाई का कोड कितना होता है अपने पास में, 0। 1900 का कोड कितना होता है अपने पास में, 0। टोटल ईयर कितने हैं अपने पास में, चौवन। और चौवन ईयर के अंदर टोटल लीप ईयर निकालने के लिए कितने का भाग दोगे, 4 का। कितनी बार जाएगा, 12 बार, 12 चौक 48 और 13 तीन चालीस, 13 चौक 52 होता है, तो 13 बार चल जाएगा। तो यहाँ पर अपना कितना आ जाएगा, 13। और डिवाइड किससे करोगे अपने, सात से, ठीक है। तो सेवन से डिवाइड करोगे इसको और सेवन से डिवाइड करके अपना रिमाइंडर निकालना है। इसमें रिमाइंडर निकालेंगे तो कितना रिमाइंडर आएगा अपने पास, प्लस फोर। इसमें यदि सात से डिवाइड करेंगे तो सातों सातों उनचास और शेषफल कितना होने वाला है, पाँच। ऐसे इसमें देंगे तो शेषफल कितना होने वाला है, छः, है ना। अब आपको पता है कि सर पाँच और ये अपना देखो एडिशन नौ और नौ और छः कितना हो गया, पंद्रह। और पंद्रह में किससे डिवाइड करोगे, सात से, और रिमाइंडर कितना आ जाएगा, एक। और उसके बेसिस पे एक का मतलब मैंने आपको क्या बताया, संडे। तो आप आराम से निकाल सकते हो कि कोई भी तारीख दे रखी हो तो मैंने सबसे पहले किसका यूज़ किया है, देखो तारीख का 25, ये 25 लिख दिया। उसके बाद जुलाई का कोड आप टेबल में देख लोगे कितना आता है, जीरो। उसके बाद 1900 का कोड बताया मैंने आपको, कितना बताया, जीरो। उसके बाद टोटल ईयर कितने हैं, चौवन, तो चौवन उतार दिया अपन ने। अब आखिरी चीज़ ये तेरह कहाँ से आई, वो ऐसे आई कि हर चार साल में लीप ईयर आता है, इसलिए अपन ने चौवन में कितने का भाग दिया, चार का। कितनी बार चला गया, चार एक कम चार, और आपने यहाँ से उतार लिया चार दिया बारह, मतलब तेरह तो लीप ईयर आएंगे ही आएंगे, वो तेरह अपन ने यहाँ लिख दिया, शेषफल से मतलब नहीं है। अब उस किससे डिवाइड करेंगे, सात से, और निकालना क्या होगा अपने को, शेषफल। इसलिए मैं एक शेषफल प्रमेय लगा रहा हूँ या थ्योरम लगा रहा हूँ जो नाइन्थ क्लास में है। आपका मूड करानी सर मैं तो एडिशन करके करूंगा, तो चौवन तेरह और पच्चीस जोड़ लेना और सात का भाग देना और शेषफल निकालना, शेषफल एक ही आएगा और अपना दिन क्या होने वाला है, संडे। ये अच्छे से ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। आगे बोलता है छब्बीस अगस्त उन्नीस सौ छप्पन को रविवार है, तो आपको पूछता है कि ये बताओ कि बारह फरवरी उन्नीस सौ अड़तालीस को कौन सा दिन था। तो बड़े आराम से निकाल दोगे आप। कैसे निकालोगे, आपको दे रखा है कि छब्बीस अगस्त उन्नीस सौ छप्पन और आपको दे क्या रखा है, संडे, ठीक है, और आपको निकालना क्या है, बारह फरवरी उन्नीस सौ अड़तालीस। तो सबसे पहले मैं क्या निकाल लेता हूँ, डेट सेम, महीना सेम, और सीधा उन्नीस सौ अड़तालीस पे पहुंच जाता हूँ। ऐसा क्यों किया मैंने, डेट सेम और महीना सेम, ये अप्रोच आपको लगानी है कि आप पहले ईयर्स पे पहुंच जाओ जिस ईयर का क्वेश्चन है, ठीक है, क्योंकि अपन को निकालना उन्नीस सौ अड़तालीस की तारीख निकालनी है बारह फरवरी। माइंड में ये भी चल रहा है मेरे कि ये एक लीप ईयर है और लीप ईयर के अंदर अगस्त और फरवरी का कोड सेम होता है, मतलब फरवरी की हर एक तारीख और अगस्त की हर एक तारीख सेम होती है, ठीक है। तो अपन यहाँ से यहाँ पहुंच जाएंगे। तो आपको सिखाया मैंने, तारीख सेम है, महीना सेम है, आपको कितने साल पीछे जाना है, आपको कितने साल पीछे जाना है, आठ साल पीछे जाना है। तो आठ साल पीछे जाना है मतलब माइनस आठ करना है। उसके अलावा इस आठ सालों में लीप ईयर कौन कौन से आए, तो आप बोलोगे सर एक तो आया छप्पन, ठीक है, उसके बाद एक कौन सा आ गया सर बावन, सर दो ही आए क्या। उसके अलावा अड़तालीस इसलिए काउंट नहीं होगा क्योंकि इसकी फरवरी नहीं आई, पीछे से आ रहे हैं अपन बैकवर्ड साइड से, तो पीछे से आ रहे हैं इसलिए अपने केवल और केवल दो लीप ईयर आए जिसमें दो दिन एक्स्ट्रा आए होंगे, इसमें भी उनतीस की फरवरी आई होगी और इसमें भी उनतीस की फरवरी आई होगी। तो एक सिंपल कंसेप्ट है, यदि तारीख सेम हो महीना सेम हो तो आप गैप निकाल सकते हो, और ये जो दो हैं ये लीप ईयर के एक्स्ट्रा दिन है। तो आठ और दो कितना हो गया दस, डिवाइड किससे करोगे सात से, शेषफल कितना हो जाएगा तीन, और जैसे ही संडे में तीन माइनस करोगे आपके पास में यह आ जाएगा कि 26 अगस्त 1948 को क्या था। तो संडे के एक दिन पहले सैटरडे, दो दिन पहले अपना फ्राइडे और तीन दिन पहले अपना थर्सडे। बोले तो यहाँ पर कितना आ गया अपने पास में? गुरुवार। अब जाना कहाँ पर है? 26 अगस्त से जाना है आपको 12 फरवरी पे। तो अपन क्या कर देते हैं, 26 अगस्त से आपको पता है कि पहले 12 अगस्त पे चल जाते हैं 1948, क्योंकि मेरे को पता है कि जो 12 अगस्त को डे होगा वही कब होगा, 12 फरवरी को। लीप ईयर में फरवरी और अगस्त सेम होती है, बिल्कुल एग्जैक्ट सेम होता है। इसलिए मैं क्या करूंगा, 26 अगस्त से 12 अगस्त पे चल जाऊंगा। और उसके लिए बहुत बड़ा काम नहीं करना, आपको कितने दिन पीछे जाना है, 14 दिन पीछे जाना है, है ना। 26 माइनस चौदह कितना होता है अपना, 12। डिवाइड किससे करोगे, 7 से। शेषफल कितना आने वाला है, 0। तो मतलब यहाँ पर यदि गुरुवार है तो यहाँ पर भी क्या होने वाला है, गुरुवार। और यहाँ पर यदि गुरुवार है तो यहाँ पर भी क्या होने वाला है, गुरुवार। क्यों? क्योंकि किसी भी लीप ईयर में अगस्त का महीना किसके बराबर होता है, फरवरी। तारीख सेम है ही, अपन 26 से 12 पर जा ही चुके हैं, तो ये नॉर्मल चीज़ है। इसका आंसर जो कि सॉल्व कर रखा है, इसमें से आंसर आएगा अपना, इनमें से कोई नहीं। ठीक है, देखेंगे इसका सॉल्यूशन देखेंगे। इसके सॉल्यूशन को समझा रखा है मैंने। 26 अगस्त 1956 पे थे अपन, उससे मैं पहले कहाँ गया, 26 अगस्त 1948 पे गया। यहाँ सेम है, देखो तारीख सेम है, महीना सेम है, केवल यहाँ जा रहा हूँ मैं। कितने साल पीछे जा रहा हूँ, 8 साल। और ये दो क्यों करें, ये टोटल लीप ईयर है बीच में, ये लीप ईयर आए आपने, कितने लीप ईयर आए, यहाँ से लेके यहाँ तक में एक तो आया 56 और एक क्या आया 52, तो इसलिए दो और माइनस किए मतलब 10 हो गए, और 10 में 7 का भाग दिया तो शेषफल कितना हो गया, 3। 3 माइनस करते ही अपना कितना आ गया, गुरुवार। अब चूंकि अपने को पूछा तो ये है 12 फरवरी, लेकिन इसलिए अपन 26 अगस्त से पहले तो मैं कहाँ गया, 12 अगस्त में, क्योंकि मेरे को पता है कि अगस्त का महीना और फरवरी का महीना सेम होता है अपनी टेबल के हिसाब से। कोड क्या होता है, 3, लीप ईयर में। तो मैं कितने दिन पीछे चला गया, 14 दिन। 14 दिन के अंदर जब अपन 7 का भाग देते हैं तो शेषफल कितना आने वाला है, माइनस जीरो। गुरुवार में माइनस जीरो किया, कितना आ गया, गुरुवार। और यहाँ यदि गुरुवार है तो यहाँ पे भी कितना होने वाला है, गुरुवार। इसको अच्छे से देखेंगे, देखने के बाद सोचेंगे, या तो मेरी अप्रोच लगा लो, या हो सकता है आपके पास कोई अच्छी अप्रोच हो तो वो आप अब लगा सकते हो। उसमें कोई हार्ड एंड फास्ट नहीं है, किसी के मेथड को फॉलो करते हो तो, तो आप अच्छे से कर सकते हो। और इसके ऊपर बेस्ड बहुत सारे क्वेश्चन भी करने हैं खुद से। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन सुनेंगे, क्या दे रखा है, यदि किसी वर्ष 26 नवंबर को क्या दे रखा है, संडे, तो पूछ रहा है कि उस महीने में कुल कितने शुक्रवार होंगे, है ना। तो देखो आपसे पूछ रहा है कि 26 नवंबर को दे रखा है, क्या दे रखा है आपको, संडे। अब सुनेंगे, यदि 26 नवंबर को संडे है और आपसे पूछता है कितने शुक्रवार होंगे, तो आपको ये पता है नवंबर के अंदर कुल कितने दिन होते हैं, 30। 30 दिन के महीने में आपको पता है कि कोई भी दो ही दिन ऐसे होंगे जो कितनी बार आने वाले हैं, 5 बार। वो कौन कौन से होने वाले हैं, वो वो होंगे जो 1 तारीख को आएगा, क्योंकि 1 तारीख को आने वाला वार वही 8 को आएगा, वही 15 को आएगा, और वही कब आएगा अपना 22 को, और 22 के बाद कब रिपीट होगा, 29 को। ठीक है, और जो 2 तारीख को वार आता है वही कब आता है, 9 को, वही कब आता है? सोलह को, और फिर कब आता है? तेईस को, और फिर आखिरी में कब आता है? तीस को। और अपन को बहुत अच्छे से पता है कि नवंबर का महीना तीस दिनों का है, और आपसे पूछ रहा है कि उस महीने में कितने शुक्रवार होंगे। तो अपन को पता है यदि अपन उनतीस और तीस निकाल लें तो अपन को पता लग जाएगा उनतीस और तीस वाला कितनी बार आने वाला है, पाँच बार। तो विद इन चार सेकंड, विद इन पाँच सेकंड में अपन ये निकाल लेंगे। सत्ताईस को तो अपना क्या पड़ेगा? मंडे। अट्ठाईस को क्या पड़ेगा? ट्यूसडे। उनतीस को क्या पड़ेगा अपना? वेनसडे। और तीस को क्या पड़ेगा अपना? थर्सडे। यहाँ पड़ गया वेनसडे और यहाँ पड़ गया अपना थर्सडे, बोले तो गुरुवार। तो अपने को पता है केवल बुधवार और गुरुवार ही ऐसा है जो पांच बार आएगा नवंबर में। तो अपना आंसर आ जाएगा शुक्रवार कितनी बार आने वाला है अपना? चार बार। ये सिंपल सा कंसेप्ट है जो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो अपना आंसर देखेंगे चार बार और उसका सॉल्यूशन दे रखा है मैंने। छब्बीस नवंबर क्या है? रविवार। सत्ताईस नवंबर सोमवार, अट्ठाईस नवंबर मंगलवार। केवल और केवल उनतीस तारीख को, यदि तीस का महीना है तो, और तीस को आने वाला जो वार है वो कितनी बार आने वाला है? पांच बार। यदि महीना इकतीस दिनों का है, यदि महीना इकतीस दिनों का है तो एक तारीख वाला, दो तारीख वाला और तीन तारीख वाला, एक तारीख को जो भी वार हो, दो को जो भी वार हो और तीन को जो भी वार हो, वो हमेशा कितनी बार आने वाला है? पांच बार। ऐसा क्यों आपसे कोई पूछ ले तो आप उसको बोलोगे कि सर एक तारीख वाला जो होता है वो सेम होता है आठ के, फिर आता है अपने पंद्रह को, फिर होता है बाईस को, और फिर वापस से कब आता है सर? ट्वेंटी नाइन को। ऐसे ही दो तारीख वाला सर नौ को भी आता है, सोलह को भी आता है, तेईस को भी आता है और तीस को भी आता है। और सर तीन तारीख वाला जो भी वार है वो दस को भी आता है, सत्रह को भी आता है, चौबीस को भी आता है और इकतीस को भी आता है। सामने वाले को अच्छे से आर्ग्यूमेंट के साथ बताना है कि सर देखो ऐसे प्रूव किया अपन ने फाइव टाइम्स, ये अच्छे से ध्यान रखना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। पूछ रहा है कि नाइनटीन सेवेंटी फोर का कैलेंडर आने वाले किस वर्ष में प्रयोग किया जा सकता है। तो आपको ये बताया मैंने कि कोई भी लीप ईयर है, जैसे उन्नीस सौ बहत्तर है, तो उसमें क्या ऐड करने के लिए कहा मैंने आपको? अट्ठाईस। लीप ईयर के जस्ट अगला वाला साल क्या आता है? उन्नीस सौ तिहत्तर, उसमें क्या ऐड करने के लिए कहा मैंने आपको? छः, है ना। लीप वर्ष में अट्ठाईस, लीप के जस्ट अगले वाले में छः, सिंपल शॉर्टकट है। और उन्नीस सौ चौहत्तर पूछे कि पिचहत्तर पूछे, आपको कितना ऐड करना है? ग्यारह। इसमें आपको एक परसेंट माइंड का यूज नहीं करना। आपको पता है कि सर आप आपने बताया था कि leap year repeats after twenty eight year and the next year after a leap year repeats after a six years and the remaining two years repeats after eleven eleven years. मतलब कि सीधा सीधा इतना है कि कोई भी लीप वर्ष अट्ठाईस साल बाद आता है, लीप वर्ष से जस्ट अगला वाला वर्ष छह साल बाद आता है, और बाकी बचे दोनों साल उन्नीस सौ चौहत्तर उन्नीस सौ पिचहत्तर, इसमें आप कितना ऐड करोगे? ग्यारह ग्यारह, और उन्नीस सौ, ठीक है, उन्नीस सौ पिचहत्तर में। और यदि छिहत्तर आ जाता है उन्नीस सौ सेवेंटी सिक्स, नाइनटीन सेवेंटी सिक्स, तो फिर से कितना ऐड कर लोगे? अट्ठाईस, क्योंकि लीप आ गया, फिर से लीप आ गया। तो इस चीज़ चीज़ ध्यान रखना है अच्छे से। तो नाइनटीन सेवेंटी फोर आपसे कोई पूछे और ग्यारह जोड़ दो तो आप नाइनटीन एटी फाइव आंसर करोगे, है ना, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखोगे।
देखो बता रखा है मैंने 1972 repeats after 28 years in 2000, 1973 repeats after 6 years in 1979, उन्नीस सौ उन्यासी में। ऐसे ही जब बात करते हैं 1974 तो 1974 भी 11 साल बाद और 1975 भी 11 साल बाद आराम से रिपीट कर जाएगा। सामने वाले को प्रूव भी कर देंगे अपन बेसिक से कि ऐसा क्यों होता है, लेकिन आप ध्यान रखें शॉर्टकट भी 28, 6, 11 और 11, ठीक है। सो आंसर विल बी 1985। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। देखिए पूछ रहा है कि कौन सा लीप वर्ष नहीं है, तो ये आपको बहुत अच्छे से समझा चुका हूं मैं कि केवल लास्ट के टू डिजिट देखना है आपको, 1904, 1964, 1664 और 1800। जब भी मैंने बोला आपको लास्ट में डबल जीरो दिखे तो आप कितने से डिवाइड करके चेक करोगे सेंचुरी को कि लीप है या नहीं, तो आप बोलोगे सर मैं डिवाइड करूंगा 400 से। कितने से डिवाइड करूंगा? 400 से। तो 1800 में 400 का भाग नहीं जाता कतई, पूर्ण विभाजित नहीं है, इसलिए अपना ये जो है वो एक साधारण शताब्दी वर्ष है, लीप किसी हालत में नहीं हो सकता। ये भी लीप वर्ष है, ये भी लीप वर्ष है, ये भी लीप वर्ष है। 64 इज डिविजिबल बाय 4, 64 में 4 का भाग जाता है, मतलब इसमें भी जाएगा ही जाएगा, ठीक है ना। ये चीज़ ध्यान रखनी है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। इसका आंसर एट, 1800 है। 11 जनवरी 1978 को शनिवार है और आपको बोलता है 12 अक्टूबर 1978 को जाओ, ठीक है। तो आपने अभी अभी मंथ कोड पढ़ा होगा, मंथ कोड अपने साधारण वर्ष में क्या पढ़ा? एक सौ चौवालीस, जीरो पच्चीस, जीरो छत्तीस और एक सौ छियालीस, साधारण वर्ष में ही पढ़ा था, है ना। और लीप वर्ष में क्या पढ़ा था? लीप वर्ष में ही पढ़ा था कि सर आपने बताया था जनवरी का कोड 0 होता है और फरवरी का कोड क्या होता है 3, और बाकी सारे सर सेम होते हैं एग्जैक्ट, ठीक है। ये चीज़ पता है आपको। अब आपको ये भी पता है कि सर जनवरी जो है ना उसका कोड 1 है और उसके अलावा अक्टूबर का कोड भी सर 1 है, तो मतलब जनवरी की हर एक तारीख और अक्टूबर की हर एक तारीख सेम ही होने वाली है, ये अच्छे से ध्यान रखना है आपको। तो जब 11 जनवरी 1978 की बात हो रही है और 11 जनवरी से यदि आपको कोई बोलता है कि 11 अक्टूबर पे जा, है ना, ईयर सेम होना चाहिए 1978 और 1978, तो ये सेम होगा एग्जैक्ट, ये एग्जैक्ट सेम होगा। 11 अक्टूबर की जगह जाना कहाँ पर है अपन को, 12 अक्टूबर पे, तो अपन एक दिन ऐड कर लेंगे यहाँ पर। यहाँ तक तो बिना मेहनत के जा रहे हैं अपन सीधा सीधा। 11 जनवरी को यहाँ पर यदि सैटरडे है तो यहाँ पर भी सैटरडे होगा, बोले तो शनिवार, और यहाँ पर क्या हो जाएगा अपना आंसर संडे। बड़े आराम से आंसर टिक कर सकते हैं, इसका सॉल्यूशन देखेंगे आप लोग, ठीक है, जो कि मैंने बता रखा है। साधारण वर्ष में जनवरी और अक्टूबर सेम होता है क्योंकि उन दोनों का मंथ कोड क्या होता है 1। 11 जनवरी से मैं 11 अक्टूबर गया हूँ, दैट इज सेम, और फिर 11 अक्टूबर से 12 अक्टूबर पे गए हैं, दैट इज संडे, प्लस 1 इसलिए गया क्योंकि एक दिन आगे गए हैं हम, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, इसका आंसर संडे है। आज के 3 दिन बाद मंगलवार है तो बीत चुके कल से 4 दिन पहले क्या होगा। देखो कि जब आप क्वेश्चन करते करते एक्सपर्ट हो जाओगे तो आपको फिर सोचना नहीं है इमोशंस में कि आज का दिन काउंट होगा कि नहीं होगा, सर आज से अगला दिन क्या होगा। यदि आप तारीख 1 पे खड़े हो और आपको बोलता है एक दिन आगे जाना है तो 2 ही तारीख बोलोगे। यदि आज संडे है और आपसे बोलता है एक दिन बाद क्या होगा तो मंडे ही होगा। मंडे के एक दिन बाद क्या होगा, ट्यूसडे। आपसे बोले आज संडे है, 7 दिन बाद क्या होगा, तो आप बोलोगे सर संडे ही होगा। तो यहाँ पर आप, आपसे पूछा गया है कि आज के 3 दिन बाद, तो ये तो हो गया आज, और उसके तीन दिन बाद, तो तीन दिन बाद क्या हो गया, मंगलवार, ठीक है। तो तीन दिन बाद को आप ऐसे कर सकते हो, एक दो और ये तीन, यहाँ पर क्या हो गया अपना ट्यूसडे। और आपको जाना है बीते हुए कल से चार दिन पहले, बीते हुए कल से चार दिन पहले, तो एक दो तीन चार, ये पूछ रहा है आपको वो बड़े आराम से, है ना। तो यहाँ पर तीन और यहाँ पर कितना हो गया, बीते हुए कल से चार दिन पहले, तो बीता हुआ कल और ये चार दिन पहले मतलब कितना हो गया पाँच, पाँच और तीन कितना हो गया आठ, मतलब यहाँ से आठ दिन पीछे जाना है आपको, तो मतलब माइनस वन करना है, इतनी चीज ध्यान रखनी है। यहाँ से यहाँ पर जाना है आपको, पीछे जाना है, तो, तो आपको कितने दिन पीछे जाना है आठ, सात से डिवाइड करोगे शेषफल कितना हो जाएगा एक, तो ट्यूसडे में एक माइनस करोगे अपना आंसर क्या आ जाएगा सोमवार, है ना। या तो आप ऐसे कर लो, या सिंपल सा ये ट्यूसडे है, ट्यूसडे के सात दिन पहले एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो यहाँ पर भी ट्यूसडे होगा, सात दिन पहले तो सेम ही होगा, और उसके एक दिन पहले ट्यूसडे के पहले क्या होने वाला है मंडे। इसको अच्छे से देखेंगे इसके बाद में, ठीक है। ये जो रिप्रेजेंटेशन कर रखा है तीन उधर से आज के, और ये वाला है आज, और उसके तीन दिन बाद ये है, और उसके पिछले वाले दिन से चार दिन पहले वाला दिन है, तो ये अच्छे से ध्यान रखेंगे। पाँच और तीन आठ हो गया, पीछे की तरफ आ रहा है यहाँ से, ठीक है, तो उसमें कितने दिन पीछे आ रहा है आठ दिन पीछे, इसलिए सात से डिवाइड किया और माइनस वन कर लिया अपन ने, तो माइनस वन किसमें करेंगे मंगलवार में, और अपना आंसर कितना हो जाएगा सोमवार। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। आने वाले कल के दो दिन बाद बृहस्पतिवार है, तो बीते हुए कल के पिछले दिन कौन सा वार होगा, तो वहां पर तो दिमाग लगाएंगे नहीं, आने वाले कल के दो दिन बाद, तो ये आज है, उसके आने वाले कल के दो दिन बाद मतलब तीन दिन हो गए, है ना। अब क्या बोलता है बीते हुए कल के पिछले दिन, तो बीते हुए कल के पिछले दिन मतलब दो दिन और हो गए, तीन और दो कितना हो गया पांच, पांच दिन पीछे चल जाएंगे। तो यहाँ देखते हैं, यहाँ है ये आज, है ना, ये तो आज हो गया, ये हो गया टुमारो आने वाले कल, उसके दो दिन बाद की बात हो रही है, ये है गुरुवार, ठीक है। और आपको जाना कहाँ है बीते हुए कल के पिछले दिन, तो आपको पता है कि ज़्यादा से ज़्यादा पाँच सेकंड खराब हो जाएंगे आपके, बुधवार, उसके बाद मंगलवार, और ये अपना हो गया सोमवार, रविवार, और ये हो गया शनिवार। तो विद इन ए सेकंड आपको पता लग जाएगा कि सर आंसर क्या होने वाला है। तो इस बेसिस पे अपना आंसर कितना होने वाला है शनिवार, विद इन ए सेकंड पता होगा। इसके केस में आप बिल्कुल कंफ्यूजन क्रिएट मत करना, कहीं बाद के चक्कर में दो से अगला वाला दिन पे मूव कर जाओ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बोलता है गत परसों का दिन रविवार है। देखो ये तो था आज, ये हो गया अपना प्रीवियस वाला, बोले तो यस्टरडे। अब गत परसों का मतलब हो गया डे बिफोर यस्टरडे। यहां पर क्या दे रखा है आपको रविवार। आपको बोलता है आगामी परसों, तो ये तो हो गया कल और ये हो गया आगामी परसों। आगामी परसों कौन सा दिन होगा, तो आपको पता है ये रविवार है, तो ये सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार। विद इन ए सेकंड पता कर लिया आपने, इसमें कंफ्यूजन क्रिएट मत करना। इसका आंसर देखेंगे, आंसर कितना होने वाला है अपना, परसों दे रखा है रविवार, सोमवार, मंगल, बुध और गुरु। सो आंसर विल बी गुरुवार। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं।
बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है। 1988 में स्वतंत्रता दिवस, तो स्वतंत्रता दिवस दुनिया को पता है, आपको पता है भारत की, है ना। तो कब आता है? 15 अगस्त 1988। 1988 को क्या दे रखा है आपने? बुधवार। क्या दे रखा है? बुधवार। जाना कहाँ पर है अपन को कि सर ये बताओ उन्नीस सौ नवासी में यह दिन कब मनाया जाएगा? तो 1989 में, सेम तारीख है, तारीख तो सेम है, महीना भी सेम है, तो यहाँ से लेकर यहाँ के बीच में कितने दिन आगे जाना है? एक दिन आगे जाना है। क्यों? क्योंकि यहाँ से लेके यहाँ के बीच में कितने दिनों बाद ये तारीख आएगी? आप बोलोगे 365 दिन बाद ये तारीख आएगी सर। कई लोगों को ये पता नहीं होता कि 15 अगस्त उन्नीस सौ अट्ठासी से 15 अगस्त उन्नीस सौ नवासी कितने दिन बाद आएगा, तो आपको बता दूं मैं 365 दिन बाद आएगा। और डिवाइड किससे करोगे? 7 से। शेषफल कितना आने वाला है? एक। या तो ऐसे कर लो आप, है ना, यदि अपनी पावर दिखानी है तो। नहीं तो आप क्या करोगे, 88 से 89 के बीच का गैप कितना होता है? एक। उसके अलावा 88 जो कि लीप ईयर है उसमें फरवरी आएगी नहीं, अगस्त के बाद फरवरी आती नहीं है, और इसके अंदर आने वाली फरवरी 28 की होगी। तो सिंपल सा एक ऐड करना है, और बुधवार में जैसे ही आप एक ऐड करोगे अपना आंसर क्या हो जाएगा? गुरुवार। ठीक है ना, तो उसको देखेंगे आराम से। अपना आंसर क्या है? बृहस्पतिवार बोले तो गुरुवार। नेक्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखेंगे 1980 में गणतंत्र दिवस रविवार को दे रखा है आपको, और आपको जाना कहाँ पर है? स्वतंत्रता दिवस पर जाना है, है ना। और तो पूछ रहा है तो देखो गणतंत्र दिवस आपको पता ही है कि कौन सी तारीख को आता है, 26 जनवरी 1980 को। और उस दिन कौन सा दे रखा है आपके? रविवार। और आपको जाना कहाँ पर है? आपको जाना है कि सर हमारे को जाना है फिफ्टींथ अगस्त पे, 15 अगस्त 1980 पे, ये पूछ रहा है आपसे। तो आप क्या करो, बेसिक तो लगाओ मत कि सर जनवरी के 5 दिन, फरवरी के 29 दिन, इस तरीके से एडिशन करने की कोई नीड नहीं है, क्योंकि आपको पता है ये एक लीप ईयर है और लीप ईयर के मैंने मंथ कोड बता रखे हैं आपको। वो मंथ कोड क्या थे आपको पता है कि जनवरी का code zero three four zero two five zero three six one four six, ये मंथ कोड बताए थे मैंने आपको। ये भी बताया था कि लीप ईयर के अंदर जनवरी का महीना, अप्रैल का महीना और जुलाई का महीना एग्जैक्ट सेम होता है। तो आप सीधे जा सकते हो जनवरी से लेके जुलाई पे, क्योंकि जुलाई के जस्ट पास में ही है अगस्त, इसलिए आपको पता है कि सर जनवरी के 26 जनवरी, जनवरी से 26 जुलाई पे आप सीधा मूव कर सकते हो 1980 पे। ठीक है, तो यहाँ पर भी क्या हो जाएगा, रविवार। अब आपको कहाँ मूव करना है, आपको 15 अगस्त पे जाना है। तो देखिए 15 अगस्त पे जाने के लिए जुलाई के 5 दिन और 15 दिन हो गए अपने अगस्त के, कितने दिन हो गए 20। 20 में किससे डिवाइड करोगे, 7 से, शेषफल कितना आने वाला है 6। जैसे ही रविवार में आप प्लस 6 ऐड करोगे अपना आंसर क्या आने वाला है, शनिवार। विद इन ए सेकंड अपना आंसर आ जाएगा। ये चीज़ ध्यान रखेंगे। अभी मैंने 26 जनवरी से 26 जुलाई जाने के लिए कहा और 26 जुलाई से 15 अगस्त पे गए। दूसरा स्टूडेंट ये बोलता कि सर आप 26 जनवरी से फरवरी पे चल जाते ना, तो फरवरी और अगस्त का कोड भी तो सेम ही होता है, तो मैं बोलता वैसे कर लो, उसमें क्या प्रॉब्लम है, क्योंकि ये तो अपना एक तरीका होता है। रीजनिंग में क्या होता है कि जैसे कि एक आधा गिलास है तो आधे गिलास को मैं तो बोल रहा हूँ आधा गिलास भरा हुआ है और दूसरा बंदा बोलता है कि आधा गिलास खाली है, तो दो अप्रोच हो सकती है, मेरी और आपकी सेम अप्रोच नहीं हो सकती रीजनिंग के अंदर। लेकिन आप जो अप्रोच लगा रहे हो खुद के माइंड से वो सबसे बढ़िया अप्रोच होगी, उसको ध्यान रखें।
देखिए शनिवार इज द राइट आंसर. उसका सॉल्यूशन दे रखा है, जो मैंने सॉल्यूशन बताया था पीछे वो अलग था। अब मैं क्या बोल रहा हूँ, 26 जनवरी से 15 फरवरी जा सकते हो आप। 26 जनवरी से 15 फरवरी जाते हुए जनवरी के कितने दिन बाकी हैं? 5, और फरवरी के कितने दिन बाकी हैं? 15। 15 और 5 कितना हो गया? 20। डिवाइड किससे करोगे? 7 से। शेषफल कितना आएगा? 6। रिमाइंडर विल बी 6। अब ये 6 किसमें ऐड कर लोगे आप? सीधा सीधा ये 6 ऐड हो रहा है यहाँ पर, रविवार प्लस 6 कितना हो गया? शनिवार। और जो 15 फरवरी को होता है वही 15 अगस्त को होगा, क्योंकि लीप ईयर में फरवरी जो होती है वो किसके बराबर होती है? अगस्त के बराबर होती है। ये चीज़ ध्यान रखोगे क्योंकि इन दोनों के मंथ कोड कितना है? 3। ये बेसिक चीज़ है, ये आपको पता होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोलता है महीने का चौथा शनिवार 22 को आता है, तो मतलब 22 तारीख को आपको पता लग गया कि कौन सा वार है, शनिवार। अब पूछ रहा है कि महीने का 13वां दिन कौन सा होगा, तो 13 तारीख पे चलना है, तो बहुत बड़ा काम तो करना नहीं है, पीछे जाना है। कितने दिन पीछे जाना है? तो आपको पता लग गया कि सर 9 दिन पीछे जाना है। कैसे? क्योंकि 13 माइनस बाईस आपको करना आता है, है ना। तो अब 9 में से अपन ने कितने हटा दिए, क्योंकि 9 दिन पीछे ऐसे थोड़ी जा सकते हैं उंगलियों पे, किसी भी हालत में नहीं कर सकते काम। 7 का इसलिए भाग दिया क्योंकि एक सप्ताह हो गए 7 दिनों का, 7 दिन हटा दोगे तो रिमाइंडर अपने पास में क्या आने वाला है? माइनस टू। जैसे ही माइनस टू आएगा और इसमें से माइनस टू करोगे, शनिवार में से माइनस वन करोगे तो फ्राइडे, और एक और माइनस करोगे तो अपना आंसर क्या आ जाएगा? गुरुवार। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा? गुरुवार। ठीक है, तो अच्छे से ध्यान रखेंगे। So answer will be Thursday. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या दे रखा है, 17 दिसंबर उन्नीस सौ बयासी को शनिवार है, तो 17 दिसंबर उन्नीस सौ बयासी को शनिवार है और जाना कहां पर है आपको? 22 दिसंबर पे, 22 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी। तो पहले मैं जा रहा हूं 17 दिसंबर पे उन्नीस सौ चौरासी। पहले मैं डेट सेम रख रहा हूं, देखो मंथ सेम रख रहा हूं, और उन्नीस सौ बयासी से उन्नीस सौ चौरासी पे जा रहा हूं, और फिर मैं कहां पर चल जाऊंगा? सीधा 22 पे, 22 दिसंबर पे उन्नीस सौ चौरासी पे। ये चीज़ जो मेरे दिमाग में क्लिक कर रही है आपके भी दिमाग में क्लिक करना चाहिए कि सर ऐसे क्यों जा रहे हो आप, क्योंकि मेरे को पता है कि आसान हो जाएगा क्वेश्चन ऐसा करने से। 17 से 17 और दिसंबर से दिसंबर मंथ सेम है। बयासी से चौरासी गया तो मैं आपको बताया था कि इसके बीच का गैप देख लेते हैं केवल, कितने का गैप है, 2 साल का। तो 2 साल जो आए होंगे उसमें 365 दिन तो आए होंगे ना, उसमें शेषफल कितना होता है एक, वो शेषफल ऐड कर रहा हूं मैं, है ना, केवल वो शेषफल ऐड कर रहा हूं क्योंकि मेरे को पता है कि कोई भी साधारण वर्ष और लीप वर्ष है तो एक में तीन सौ छियासठ और एक में तीन सौ पैंसठ। लीप वर्ष में तो 2 ऑड डे बचेंगे और साधारण वर्ष में एक ऑड डे बचेगा, मतलब अतिरिक्त दिन। तो मेरे को सिंपल सा ये देखना है बयासी और चौरासी में गैप कितने का है, 2 का। अब ये चेक कर लो कि सर कौन सी लीप के अंदर कौन सी लीप अपना कलर जो ईयर आ रहा है, तो आपको पता लग जाएगा कि सर कि 82 तो अपना लीप नहीं होता, 83 नहीं होता, लेकिन 84 लीप ईयर होता है। इसके अंदर फरवरी आई होगी एक दिन एक्स्ट्रा, तो इसकी जो फरवरी एक दिन एक्स्ट्रा आई होगी उसको और एक एक्स्ट्रा जोड़ लो, क्योंकि इसके अंदर 29 की फरवरी आने वाली है, है ना। तो 2 और 1 3 हो गया। अपना आंसर निकालने के लिए आप कितना ऐड करोगे, 3। जैसे ही आप शनिवार के अंदर 1 ऐड करोगे तो रविवार, 2 ऐड करोगे तो सोमवार, और 3 ऐड करोगे तो कहां पर पहुंचोगे, मंगलवार पे। तो यहां पर क्या आ जाएगा, मंगलवार।
अब आपको कहाँ जाना है? सत्रह से बाईस पे। कितने दिन आगे जाना है? पाँच दिन। जैसे ही मंगलवार में पांच ऐड करोगे अपना आंसर क्या आ जाएगा? संडे। अब पांच ऐड करने में आप रात दिन एक मत कर देना कि मंगलवार में पांच जोड़ रहे हो, पांच सेकंड खराब कर दो उंगलियों पे। मंगलवार के सात दिन बाद क्या आता है? मंगलवार। और उसके दो दिन पहले क्या आता है? तो आप बोलोगे सर रविवार। ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखेंगे। सो आंसर will be रविवार। इसका सॉल्यूशन दे रखा है सत्रह दिसंबर उन्नीस सौ बयासी शनिवार दे रखा है और सत्रह दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी पे जा रहा हूँ। तो ये दो और एक तीन क्यों ऐड किया वो मैंने बताया, क्योंकि इसका गैप कितने का है? प्लस टू का। और एक किसकी वजह से? ये एक जोड़ा है लीप ईयर की वजह से। कौन है लीप ईयर? उन्नीस सौ चौरासी। उन्नीस सौ चौरासी के अंदर फरवरी कितने की आई? उनतीस की फरवरी। उसकी वजह से ये एक दिन एक्स्ट्रा जोड़ा है मैंने, ट्वेंटी नाइन की फरवरी। ठीक है ना, ये चीज़ ध्यान रखेंगे आप। और फिर यहाँ पर पहुंचने के बाद प्लस थ्री ऐड करने के बाद आप जा रहे हो बाईस दिसंबर पे, सत्रह दिसंबर पे। ईयर तो सेम हो ही चुका है देखो उन्नीस सौ चौरासी। तो कितने दिन आगे जा रहे हो आप? पाँच दिन आगे जा रहे हो। दिसंबर के तीन, सत्रह से बाईस तक टोटल पाँच हो गया और मंगलवार में जैसे ही पाँच ऐड किया आपका आंसर आ गया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। पंद्रह दिसंबर दो हज़ार आठ से पंद्रह सितंबर दो हज़ार आठ पे, ठीक है, पंद्रह सितंबर दो हज़ार नौ पे जा रहे हैं। तो आपको क्या मैं बता चुका हूं क्या कि किसी भी साल के अंदर कोई सा भी वर्ष हो उसमें दिसंबर और सितंबर सेम ही होता है, चाहे वो लीप वर्ष हो चाहे वो साधारण वर्ष हो। मैं मंथ कोड बता चुका हूं आप लोगों को। मंथ कोड क्या होता है साधारण वर्ष के लिए? एक सौ चौवालीस, जीरो पच्चीस, जीरो छत्तीस और एक सौ छियालीस। क्या देखो सितंबर का और दिसंबर का कोड सेम है क्या? ऐसे ही लीप वर्ष के अंदर मैंने आपको बताया था zero three four, zero two five, zero three six और वन फोर सिक्स सेम है क्या? देखो यहाँ पर सितंबर और दिसंबर का केवल जनवरी और फरवरी का ही तो चेंज है देखो, है ना। यहाँ पर ये तो था साधारण वर्ष के लिए और ये किसका था? लीप वर्ष के लिए। तो मुझे पता है और आपको भी पता होना चाहिए कि सितंबर का महीना सितंबर का महीना किसके बराबर होता है? दिसंबर के बराबर होता है हर हालत में। चाहे एक सितंबर को संडे है ना तो एक दिसंबर को भी संडे होगा। ईयर सेम होना चाहिए बस। अभी जाके दो हज़ार उन्नीस का जाके चेक करना, एक सितंबर को जो भी वार है वही एक दिसंबर को होगा। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि बीच के दिनों का योगफल ऐसा बनेगा जिसमें सात का पूर्ण भाग जाएगा और शेषफल कितना आएगा? जीरो। ठीक है, तो इसको सॉल्व करते हैं पंद्रह दिसंबर दो हज़ार आठ से। पंद्रह दिसंबर दो हज़ार आठ पे क्या दे रखा है आपको? फ्राइडे, शुक्रवार दे रखा है देखो। और जाना कहां पर है? पंद्रह सितंबर पे जा रहा है, लेकिन मैं पंद्रह दिसंबर पे जा रहा हूं दो हज़ार नौ पे। ठीक है, तो आपको पता है तारीख सेम है, महीना सेम कर दिया मैंने। फिर उसके बाद मैं कहाँ चल जाऊंगा? सीधा पंद्रह सितंबर पे।
क्योंकि मेरे को पता है 15 सितंबर और 15 दिसंबर तो सेम ही होने वाली है, ठीक है, तो ये तो एग्जैक्ट सेम होगा। अब मेरे को पता है कि डेट सेम है, महीना सेम है, 2008 से 2009 पे जा रहा हूँ तो कितने का गैप है मैच के हिसाब से, एक का, आठ में एक जोड़ूंगा तो ही नौ पे पहुंचूंगा। अब मुझे पता है कि 2008 एक लीप ईयर था, लेकिन उसकी फरवरी जा चुकी थी, तो उसका एक दिन एक्स्ट्रा जोड़ नहीं सकते। 2009 में जो फरवरी आई होगी 28 की, वो आपको प्रॉब्लम क्रिएट करेगी नहीं, तो आप सिंपल सा एक ऐड कर लो और शुक्रवार में जैसे ही एक ऐड करोगे अपना आंसर क्या आ जाएगा, शनिवार। सो, इसका आंसर क्या रहेगा, इसका आंसर रहेगा अपना शनिवार। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यदि किसी वर्ष जो कि अधिवर्ष ना हो का पहला दिन शुक्रवार हो तो उस वर्ष का आखिरी दिन पूछ रहा है वो आपसे, तो क्या होगा? ये चीज़ अच्छे से ध्यान रखेंगे। जो एक जनवरी को होता है वो इकतीस को होता है। उसका मैं रीज़न बता देता हूँ कि ऐसा क्यों होता है, क्योंकि जैसे आपने एग्जाम्पल के तौर पे एक जनवरी 1919 पे खड़े थे और आपको दे रखा था संडे, ठीक है, और आपको जाना है एक जनवरी 1920 पे, तो एक साल ही तो आगे जाना है आपको, या एक साल आगे नहीं जाना तो आप ये बोलोगे कि तीन सौ पैंसठ दिन बाद जाना है, क्योंकि ये वाली जो तारीख आएगी वो इसके तीन सौ पैंसठ दिन बाद आएगी। सात से डिवाइड करोगे तो रिमाइंडर आपका एक ही आएगा, ठीक है। और यदि ऐसा मैंने जो बताया था कि यदि तारीख सेम हो महीना सेम हो तो इसके बीच का गैप देखते हैं और ये देखते हैं कि फरवरी उनतीस की आई कि नहीं आई, इसमें तो आई नहीं होगी, अट्ठाईस की है, तो एक ही जोड़ना है। संडे में जैसे ही एक ऐड करोगे आपका आंसर क्या आ जाएगा, मंडे। अब आपसे कोई पूछे इसके एक दिन पहले कौन सी तारीख आएगी, तो आपका जवाब क्या होगा, इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ उन्नीस। और मंडे के पहले क्या आता है, संडे। तो आपको पता लग गया कि जो एक तारीख 1919 को था वही इकतीस दिसंबर 1919 को पड़ रहा है संडे, है ना। और ये होता है तीन सौ पैंसठवां दिन। यदि दो हज़ार उन्नीस सौ उन्नीस पे खड़े हैं, नाइनटीन नाइनटीन पे, तो ये एक तारीख है और ये पूछेगी कौन सा दिन है, तो आप बोलोगे three sixty fifth day of that year, है ना। तो तीन सौ पैंसठवां दिन जो होता है वो आप आराम से बता सकते हो और वो सेम ही होगा साधारण वर्ष में। यहाँ यदि संडे है तो यहाँ भी संडे है। सो आंसर विल बी, यदि उसने बोला कि पहला दिन शुक्रवार है तो आखिरी दिन भी शुक्रवार ही होगा, ठीक है, ये अच्छे से ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। यदि किसी महीने के तीसरे शुक्रवार को 16 तारीख हो, तो तीसरे शुक्रवार को 16 तारीख हो, तो उस महीने के चौथे मंगलवार को कौन से तारीख पड़ेगी, तो चौथे मंगलवार की तारीख बतानी है आपको। तो देखो तीसरा शुक्रवार 16 को पड़ रहा है, तो तीसरा शुक्रवार 16 को पड़ रहा है, ठीक है। तो आपको मंगलवार की बात कर रहा है वो, तो मंगलवार पे आ जाओ। आपको पता है 15 तारीख, 14 तारीख, यहां पर तो क्या पड़ेगा आपके गुरुवार, और यहां पर क्या पड़ेगा आपके बुधवार, और यहां पर 13 को क्या पड़ जाएगा मंगलवार। चंद सेकंड लगेंगे आपको मंगलवार पता करने में। अब आपको पूछ रहा है कि भाई मंगलवार अपना पता लग गया 13 को है, क्योंकि बात तो मंगलवार की हो रही है ना, इसलिए मंगलवार कर रहा हूं मैं। तो इसके 7 दिन पहले भी तो मंगलवार हुआ होगा, 7 आपको माइनस करना आता ही है। तो जैसे ही आप 13 में से 7 माइनस करोगे तो आपको कितना आ जाएगा, कितना आ जाएगा बताओ? तो आपको पता लग जाएगा कि सर छः, छः और चार दस और तीन है ना सात। तो अपने को पता लग गया कि 6 तारीख को भी अपना मंगलवार था, पहला मंगलवार। दूसरा कितनी तारीख को पड़ गया होगा, 13 को, और उसके जस्ट 7 दिन बाद पड़ा होगा अपने 20 को, और उससे जस्ट 7 दिन बाद पड़ा होगा सत्ताईस को। तो आपने मंगलवार को खोल के रख दिया सामने, आपने बोला कि सर कुछ नहीं है, केवल और केवल और माइनस सात कर रहा हूँ और कुछ नहीं कर रहा। देखो यहाँ पर प्लस सात कर रहा हूँ और यहाँ पर प्लस सात कर रहा हूँ, क्योंकि आपको पता है कि कोई सा भी वार हो मंगलवार ही नहीं, सब सात सात दिन के बाद में सेम आते हैं। तो यदि तेरह तारीख को मंगलवार था अपना, चूंकि उसने दे रखा है सोलह को शुक्रवार है, तो आपका पिछला वाला मंगलवार जो आया था वो छः को आया था, तेरह के बाद कब आया होगा बीस को, और उसके बाद कब आया होगा सत्ताईस को। So answer will be twenty seven. इसको अपन ने देखो सॉल्व कर रखा है, दे रखा है कि देखो सिंपल सा दे रखा है, तीसरा शुक्रवार जो है सोलह को है, ये रहा। शुक्रवार से मतलब नहीं है अपन को, क्योंकि निकालना मंगलवार है, तो अपना मंगलवार का पड़ रहा है, अपना मंगलवार तेरह को पड़ रहा है, ठीक है। तो उससे पहले वाला मंगलवार का पड़ रहा होगा छः को। अब अब जो आने वाला मंगलवार है तेरह के सात दिन बाद पड़ेगा बीस को, और उससे अगला वाला कब पड़ेगा सत्ताईस को। So answer will be twenty seven. ये सारे क्वेश्चन अपन ने डिस्कस किए थे सेकंड वाले पोर्शन के अंदर अपन ने। इससे रिलेटेड और बहुत सारे क्वेश्चंस अपन अगले एपिसोड में देखेंगे, अगले वाले लेक्चर में देखेंगे। मेरा गोल यही रहेगा कि आपके पास बहुत सारे क्वेश्चंस पहुंच सकें और उन क्वेश्चनों को आप अपने हाथ से भी प्रैक्टिस करो। यही अपना और Parishkar का यही गोल है कि आपके मैक्सिमम नंबर ऑफ सही हो सके, ठीक है। धन्यवाद।